हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Rubi और स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ पत्ता गोभी और मटर की बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी। वीडियो को अंत तक पूरा देखिए और आप इस सब्ज़ी को एक बार ज़रूर बनाइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद एक छोटी सी घंटी आती है, उसे दबाकर ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि हमारी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, पत्ता गोभी की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है लगभग 400 ग्राम पत्ता गोभी, जिसे हमने बारीक काट लिया है अच्छी तरह से धोकर। और इसके साथ ही हमने लिया है यहाँ पर एक कटोरी भर के ताज़ा फ्रेश मटर, एक बड़े साइज़ का प्याज जिसे लंबे लंबे स्लाइसेस में काटा है, दो मीडियम साइज़ का आलू। आलू पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें नहीं तो स्किप कर सकते हैं। दो तीन हरी मिर्च, दस बारह लहसुन की कलियाँ और एक छोटे साइज़ का टमाटर जिसे हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब हम गैस ऑन करके एक कढ़ाई रख देंगे गर्म होने के लिए। कढ़ाई जब अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद हम इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच तेल। जो खाने का चम्मच होता है ना, उसी से दो तीन चम्मच तेल डालेंगे। तेल को गर्म होने देंगे अच्छे से। उसके बाद डालेंगे एक टेबल स्पून जीरा। जीरा का कलर जब हल्का सा चेंज हो जाए तब हम इसमें डालेंगे तेज़पत्ता और हरी मिर्च और इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे कटी हुई प्याज। मीडियम फ्लेम पे हम प्याज को लगभग आधे मिनट तक भुनेंगे ताकि प्याज हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे कटा हुआ पत्ता गोभी। पत्ते गोभी को हम फिर से एक डेढ़ मिनट तक भून लेंगे इस तरह से चलाते हुए। तो हमें चलाते रहना है ताकि ये हर तरफ से अच्छे से भुने, नहीं तो ये एक तरफ से जल जाएगा और कहीं से ये नहीं भुनेगा। तो इसके बाद हम इसमें डाल देंगे आलू और साथ में डाल देंगे मटर, दोनों साथ में ही डाल देंगे। और आलू और मटर डालने के बाद भी हम इसे डेढ़ दो मिनट तक और भुनेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे, मीडियम फ्लेम पे ही अच्छा स्वाद आता है सब्जी का। डेढ़ दो मिनट तक सब्जी को भुनने के बाद हम इसमें डालेंगे मसाले। एक तिहाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक तिहाई छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर। लहसुन जो हमने लिया था उसे कूट कर डालेंगे, स्वादानुसार नमक और टमाटर। मसालों के साथ इन सब्जियों को हम एक मिनट तक भुनेंगे मीडियम फ्लेम पे।
चलाते रहेंगे, नहीं तो जो मसाला है वो कढ़ाई के तले में चिपकने लगेगा। एक मिनट भुनने के बाद हम इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून मीट मसाला, किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। और ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। और इसके साथ ही हम डालेंगे गरम मसाला। गरम मसाला भी हमने एक टेबल स्पून डाला है। और फिर से इसे आधे मिनट के लिए इस तरह से चलाते हुए भून लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हमें इसकी सूखी सब्ज़ी बनानी है, इसमें बहुत ज़्यादा ग्रेवी हमें नहीं चाहिए। पत्ता गोभी और मटर की सूखी सब्ज़ी ही अच्छी लगती है, ग्रेवी वाली अच्छी नहीं लगती है। तो हमने यहाँ पे एक गिलास पानी डाला, इसे अच्छे से मिक्स किया और इसे ढक देंगे और पकने देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे और इसे जब तक पकने देना है जब तक ये अच्छे से पक ना जाए और इसका जो पानी है वो पूरी तरह से सूख ना जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका पानी जो है वो सूख गया है। इसमें थोड़ा थोड़ा पानी अभी दिख रहा है, लेकिन अभी अगर हम हाई फ्लेम कर देंगे तो ये जल्दी से सूख जाएगा। तो बस सब्ज़ी बनकर तैयार है। जो भी हल्का सा पानी दिख रहा है उसे हाई फ्लेम कर दीजिए, जल्दी से सूख जाएगा। तो देखा आपने, बहुत ही आसान तरीके से हमने पत्ता गोभी और मटर की बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी बनाई है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसे रोटी, चावल, पूरी, पराठे किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय। वीडियो देखने के लिए।